पुरुषों की कमजोरी को दूर करने के लिए और महिलाओं की कमजोरी को दूर करने के लिए हम अलग अलग रसायन देते हैं। पुरुषों को अश्वगंधा चूर्ण देते हैं, महिलाओं को शतावरी चूर्ण देते हैं या शतावर चूर्ण इसे कहते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि महिलाओं का शरीर बहुत सेंसिटिव भी होता है, कोमल होता है। गर्म उष्ण औषधियाँ ले तो सकती हैं, लेकिन कई बार उसकी वजह से मासिक चक्र या तो अधिक हो जाता है या फिर समय से पहले आ सकता है। उससे छेड़छाड़ ना हो और उनके शरीर का जो तापमान जितना उनको चाहिए वो बना रहे, उसको बैलेंस में रख सके हम, इसलिए शतावर का उपयोग सेफ माना जाता है। ये ऐसा चूर्ण है, बालिका छोटी हो अगर, जिसको भी मासिक चक्र शुरू भी नहीं हुआ और कोई गर्भावस्था से गुजर रही है महिला उसको, या फिर कोई वृद्ध महिला हो उसको भी दिया जा सकता है। कुछ कुछ केसेस में जिस वक्त में ब्लीडिंग चल रही होती है उस दौरान कमजोरी आ जाती है, उसमें भी दे देते हैं, क्योंकि हमें पता होता है कि भले ही शतावर, जो कच्चा शतावर की जड़ होती है ताजी, उसका रस यदि दे तो वो ठंडा तासीर का होता है, लेकिन जैसे धूप लगवा के उसको सुखा देते हैं और ये फिर चूर्ण बनाते हैं, ये ठंडा तो नहीं रहता लेकिन ये गर्म भी नहीं माना जाता, सुखोष्ण कह देते हैं हम इसको। बाकी कुछ बॉडी पे भी डिपेंड करता है कि बॉडी उस चीज़ पे कैसा रिस्पॉन्ड करेगी। किसी के लिए बहुत ठंडा ठंडा महसूस कराएगी उसको, किसी किसी को हल्की गर्मी देगी ये चूर्ण, ये अपनी प्रकृति पे निर्भर करता है। तो ये औषध महिलाओं को तब दी जाती है जब हमें लगता है कि उन्हें थकान रहने लगी है, उनको काम करने का मन नहीं करता, शरीर ज़रूरत से ज़्यादा दुबला पतला है, सूखा हुआ है, बच्चों को दूध पिला रही है वो और दूध पूरा बन नहीं रहा है, दूध पिला दिया तो अपने लिए शरीर में ताकत नहीं बचती, ब्लड प्रेशर लो रहता है, तो इसको दिया जाता है। इससे शरीर पुष्ट होता है। रसायन साल भर भले ले लो, भले ही ज़रूरत के समय ले लो कुछ महीने बाद में भले ही आप ना लो, खुराक से ही आप अपनी ऊर्जा लेते रहें। ये इस तरह से काम करते हैं। हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि कितने दिन लेना है। दूसरी तरफ जब पुरुषों की बात करते हैं अश्वगंधा चूर्ण की, तो हम ये देखते हैं कि उसे किस समय देना, अगर तो रात को लेने के बाद उसे पच जाए तो हम रात को देना अच्छा मानते हैं, सुबह भी देना अच्छा मानते हैं। रात को दूध लेना अच्छा होता है, इसलिए रात को मैं चूर्ण की बात कर रहा हूँ। कई बार पाचन शक्ति, ये चूर्ण जिनमें काष्ठ औषधियाँ होती हैं, काष्ठ औषधियाँ यानी लकड़ियों से बनने वाले चूर्ण, जैसे कि मुलेठी और त्रिफला, ये सब, और जो ये है मूल प्रधान चूर्ण, ये मूल यानी जड़ वाले चूर्ण है, ये थोड़े पचने में जोर ज़्यादा लगाते हैं, तो इसलिए कई बार सुबह देना पड़ जाता है। पुरुषों को ये क्यों देते हैं कि उनको गर्मी चाहिए, एग्रेशन चाहिए। हालांकि शतावर पुरुषों को भी दे देते हैं, अश्वगंधा महिलाओं को भी दे देते हैं, लेकिन कब? जब लगता है कि पुरुषों को ठंडक की ज़रूरत है साथ में, तो फिर उसमें ये शतावर साथ में मिला देते हैं। अनुपात कितना रखना है, किसी का दो एक रख देते हैं कि चलो अश्वगंधा ज़्यादा काम करे पुरुषों में, शतावर का हल्का फुल्का ताकत मिलती रहे। ऐसे ही महिलाओं में कर देते हैं, शतावर दो एक अश्वगंधा कर देते हैं। जब हम देखते हैं कि महिलाओं का शरीर ही ठंडा है, पीरियड्स आ ही नहीं रहे हैं, उनको ताकत है ही नहीं शरीर में, कंसीव कर ही नहीं पा रही हैं, तब ऐसा कराते हैं। तो ये एक ढंग है, लहजा। बाकी मैं आपको बता देना चाहता हूँ, काम दोनों का सेम है, दोनों बाजी कारक भी हैं, दोनों पुष्टि कारक हैं, दोनों वृष्य हैं, वीर्य बढ़ाते हैं, स्पर्म काउंट बढ़ाती हैं, दोनों फर्टिलिटी बढ़ाती हैं, दोनों आ, जो है शरीर की जनरल डेबिलिटी, कमजोरी दूर करती हैं, ये दोनों हैं। और कितने दिन लेनी है, मैं ये महसूस करता हूँ कि एक व्यक्ति को दो तीन महीना कोई औषधि अगर वो ले ले और उसके बाद अगर उसके पास कोई मेंटोर नहीं है, गाइड करने वाला नहीं है, उसको बताने वाला नहीं है कि मैं और लूँ या ना लूँ, तो उसे एक महीना बंद कर देनी चाहिए। उसके बाद वो देखे कि क्या उसका शरीर खड़ा हो गया है, जो उसने औषध ली थी उसका असर वापस बरकरार है या फिर वापस कमजोरी आ रही है, वापस दिक्कत आ रही है। अगर वापस दिक्कत आ रही है तो पंद्रह दिन या एक महीने के ब्रेक के बाद फिर से वो दो तीन महीना ऐसे ले सकता है। और अगर लग रहा है कि नहीं मुझे तो अब ठीक लगता है, कोई दिक्कत नहीं है, खून नाखून चेक करे, खून पूरा है, नींद समय पे खुलती है और नींद समय से आती भी है, का कोई काम अगर बोल दो उस व्यक्ति को तो वो आलस नहीं करता है, तो समझ में आता है कि अब उसे ताकत की चीज़ों की इतनी ज़रूरत नहीं है, वो खुराक ले रहा है जो सफिशेंट है। फिर दोबारा मौसम बदलने पे कभी गैस बनती है तो पाचन हाजमा बिगड़ता है, उस समय में दोबारा कमजोरी आ सकती है, तो उस समय में फिर ये रसायन लिए जाते हैं। ये है रसायन का सही ढंग, लहजा, मैंने आपको जो बताया। फिर भी बहुत सारे प्रश्न, बहुत सारी भ्रांतियाँ फैली हुई हैं आसपास के लोगों में कि ऐसे नहीं ऐसे करो।
मैं आपको सब बताऊंगा, पर आप नीचे पूछ कितने देर तक ये ख़राब नहीं होता। भाई ये एक ऐसी चीज़ है कि एक इस पे एक्सपायरी डेट लिखना हमारी मजबूरी है, क्योंकि ऐसे निर्देश होते हैं, पॉलिसी होती गवर्नमेंट की, एक सिस्टम होता है जिसमें सबको चलना है। वैसे अगर कोई व्यक्ति इसको एयर टाइट करके रखता है, मॉइस्चर से बचाता है, तो इन जड़ी बूटियों को दो चार पाँच साल कुछ नहीं होता। अपनी रखा रख रखाव पे निर्भर करता है। जाला अगर आने लगे उसमें, अगर उसमें आप महसूस करने लगे कि वो सिल गया है, तो फिर वो इतना गुण नहीं करता, ये समझ लें। और अगर आपको लगे कि इसमें तो महक बदल गई है, इसका तो गंध बदल गई है, इसकी जो इसकी नेचुरल गंध थी वो तो है ही नहीं अब इसमें, तो समझ में आता है कि चीज़ भी ख़राब हो गई। ये है इसका समझने का तरीका। आपको कैसी लगी मेरी ये जानकारी मुझे नीचे ज़रूर बताएं, और क्या इस पर आप जानकारी चाहते हैं। ayurveda में बहुत कुछ है, मैं खुद अब तक पिछले 20-22 वर्षों से काम कर रहा हूँ, तब भी सीखता रहता हूँ, तो आपको मैं ज़रूर बताऊँगा। आप मुझे पूछें, चर्चा करें, अपने अनुभव साझा करें। आपके कमेंट्स दूसरों को भी बहुत हौसला देते हैं। कई बार जब आप नीचे कोई कमेंट करते हैं तो व्यक्ति को पता चलता है कि मैं किसी ऑथेंटिक व्यक्ति की वीडियो पर आया हूँ। मैं इसलिए कहना चाहता हूँ कि आप अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर रखें, ताकि हम एक सशक्त और एक सुंदर वातावरण तैयार करें, जो लोग जानकारी और चीज़ें सीखना चाहते हैं उनको उत्साह मिले। आपने मुझे सुना, बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलूंगा, नमस्कार। ayurveda में छोटे बच्चों के लिए और बुज़ुर्गों के लिए कम दवाइयाँ उपलब्ध हैं, ना के बराबर। वो गोली नहीं खा सकते, तेज़ दवाइयाँ नहीं खा सकते। इस समस्या को समझते हुए मैं लेकर के आया हूँ आनंदम ayurveda की तरफ से आपके लिए ढेर सारे अर्क, जिसमें आपको अश्वगंधा का अर्क, जीरा का अर्क और ये गाय के दूध से बना हुआ अर्क कमज़ोर बच्चों के लिए, ऐसे ही बहुत सारे अर्क आपको मिल जाएंगे। आप इसे अपने घर में रख सकते हैं, कभी भी फर्स्ट एड के तौर पे ज़रूरत पड़ने के लिए आपको ये बड़े ही अच्छे हैं, बच्चों से लेके बुज़ुर्गों तक सबके लिए। और इनकी डोज़ यदि कम ज़्यादा भी हो जाए तो डरने की ज़रूरत नहीं होती। ये अर्क आपको संस्कृति बाज़ार डॉट कॉम पर मिल जाएंगे, आप अपने घर बैठे इसे मंगवा सकते हैं। सभी वैद्य भाई बहन इस अर्क की विद्या को भी अपने ayurveda की प्रैक्टिस में शामिल करें, क्योंकि ये भगवान शंकर द्वारा चलाई गई है। उन्होंने माँ पार्वती को सिखाया, माँ पार्वती ने आगे रावण को विद्या दी और रावण ने फिर इस पे बहुत सारे ग्रंथ भी लिखे। आप ज़रूर इसे अपने घर में, अपने जीवन में शामिल करें।